ॐ नमः शिवाय। आज ये जो वीडियो है ये आप सभी के लिए है, इसमें कोई मंत्र प्रयोग नहीं है, ये जीवन से जुड़ी हुई वीडियो है। आप यूट्यूब पे कोई भी चैनल देख लीजिए, उसमें आपको सिर्फ कॉपी पेस्ट वीडियो मिलेंगी, या कहीं से वो पढ़ के वीडियो बनाते हैं, या फिर वो बुक्स में से पढ़ के वीडियो बना देंगे, या कोई प्रयोग आपको दिखा देंगे। और अगर आप ज़िंदगी से जुड़ी हुई वीडियो देखेंगे तो उसमें सिर्फ आपको वही वीडियो मिलेंगी, उसमें कोई प्रयोग नहीं मिलेगा। तो मात्र एक Durlabh Samagri हमारा चैनल इस तरह का चैनल है जहाँ पे आपको सारी वीडियो मिलेंगी और आप पूरी निष्ठा भाव से आराम से हमारी वीडियो को सुन सकते हैं। और इसमें जो प्रयोग बताए गए हैं, मेरा दावा है आपसे कि ये आपकी ज़िंदगी को बदल के रख देंगे अगर आप इनको सही तरीके से फॉलो करेंगे तो। जिनको आवाज़ कम आ रही हो वो थोड़ी अपनी आवाज़ बढ़ा लें, क्योंकि मेरी आवाज़ कम है। तो क्योंकि आज मुझे वैसे भी फ़ीवर हो रखा है, लेकिन क्योंकि हमारी एक साध्वी ने रिक्वेस्ट की है तो मैं उनके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ, जिनका नाम है तन्वी। उन्होंने मुझे कहा है कि मैं ज़िंदगी से जुड़ी हुई कुछ बातों के ऊपर उनके लिए वीडियो बनाऊँ, और ये सभी वीडियो आप सबके लिए है। देखिए, ज़िंदगी में कामयाब होना बहुत आसान है, मुश्किल नहीं है, लेकिन हर कामयाबी के पीछे किसी न किसी का हाथ होता है। ये बात हमेशा याद रखिए। और सबसे पहले उस परमपिता परमात्मा, उस शक्ति को याद कीजिए जो सबसे ऊपर है, जो सबसे परे है। हमेशा उसको याद करिए ताकि वो भी आपको याद करे। याद रखिएगा, अगर आप भगवान को याद करेंगे तो भगवान भी आपको याद करेगा। अगर आप एक कदम बढ़ाएंगे तो वो सौ कदम आपकी तरफ बढ़ाएगा और आपको हर मुश्किल से बचाएगा। और जीवन में इन्होंने मुझे एक बहुत प्यारा सा मेल किया है। उन्होंने लिखा है कि इनको मेरी वीडियो बहुत पसंद आ रही हैं और ज़िंदगी में पॉजिटिव रहने के लिए किसी चीज़ के ऊपर कुछ भी वीडियो बनाइए जिसमें कि जीवन से जुड़ा हुआ हो, कुछ मतलब पॉजिटिव बातें हों। तो ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जो जीवन में कुछ करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं। देखिए, हम सभी के अंदर एक ऊर्जा होती है, एक एनर्जी होती है और हम चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं, ये सभी कहते हैं। याद करिए, जब हम बचपन में थे तब हमारे फेस पे बहुत ग्लो होता है, चाहे किसी भी बच्चे को ले लो, और हम जैसे जैसे बड़े हो जाते हैं वो ग्लो ख़त्म हो जाता है, क्योंकि चिंताएं हमें घेर लेती हैं। और याद रखना, हमें सबसे पहले चिंताओं से बचना है।
क्योंकि एक शेर भी कहा गया है, चिंता ठहरी डाकनी काट कलेजा खाए, वैद बेचारा क्या करे कब तक दुआ लगाए। तो आपको चिंताओं से बचना है, चिंता का कोई मर्ज ही नहीं है, किसी भी प्रकार की चिंता नहीं करनी है, क्योंकि चिंता करने से आने वाला कल अच्छा नहीं होता, बल्कि आज का सुख भी चला जाता है। जीवन में हमेशा पॉजिटिव रहने के लिए हमें किसी न किसी सहारे की ज़रूरत पड़ती है। हम अपने आप से पॉजिटिव नहीं रह सकते। अपने आप से पॉजिटिव रहने की कोशिश करेंगे तो आप कुछ टाइम के बाद डीमोटिवेट अपने आप हो जाएंगे, क्योंकि इंसान का स्वभाव है बिना किसी वजह वो उदास हो जाता है। इसलिए मैंने कहा था कि खुश रहना भी अपने आप में एक आदत है। और रही ज़िंदगी से आगे बढ़ने की बात, तो मैं यही कहूँगा जो इंसान भी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहता है, कुछ बड़ा करना चाहता है, वो अपने साथ एक पानी की बोतल ज़रूर रखें। ये प्रयोग या ये जो आ, कुछ भी लगा लीजिए, इसको एक प्रयोग मान लीजिए या एक्सपेरिमेंट मान लीजिए, ये बहुत ही पावरफुल है। मैं खुद ये करता हूँ इसलिए आपको बताता हूँ। और ये बहुत ज़्यादा आपको एनर्जी देगा। शुरू में आपको जब ये प्रयोग करेंगे तभी आपको फील होने लगेगा। आपको सिर्फ पानी की बोतल से बातें करनी है। आपको लगेगा कि मैं ये क्या वाहियात बातें कर रहा हूँ, लेकिन आप इसको एक बार करके देखिए। जो पानी की बोतल होगी उसके अंदर जो पानी होंगे और उसके जो क्रिस्टल होंगे वो जो है अपनी शेप चेंज कर लेंगे। और क्योंकि हमारी बॉडी 70% ऑफ वाटर से बनी है तो उसका बहुत बड़ा इफ़ेक्ट हमारी बॉडी पे पड़ता है और हमारे ब्रेन पे भी। और जब ऐसा होगा तो आप खुद सोच लीजिए आपकी ज़िंदगी कहाँ से कहाँ पहुँच जाएगी। कुछ भी नहीं करना आपको, ये सिंपल है। इसको आप किसी भी तरीके से यूज़ कर सकते हैं, जो भी आप चाहते हैं वो मिल सकता है आपको। मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताया था वाइब्रेशन से रिलेटेड, और ये वीडियो भी कुछ उसी प्रकार की है। आप ज़िंदगी में सफल होना चाहते हैं बहुत आसानी से, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको। सबसे पहले तो आप उठ के सुबह उठते ही अपने हाथों को देखा करिए। कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, कर मूले सरस्वती, कर मध्य गोविंद, प्रभाते कर दर्शनम। मतलब सबसे पहले फिंगर टिप्स देखनी है। कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, जहाँ पे लक्ष्मी का वास होता है, इसीलिए कहा जाता है कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, कर मूले सरस्वती। उसके जो नीचे वाला जो हिस्सा है उससे नीचे आके पाम में वहाँ पे सरस्वती का वास कहा जाता है। कर मध्य गोविंद, यानी कि उससे नीचे वाला हिस्सा जो रिस्ट होती है वहाँ पे उसके थोड़ा सा ऊपर गोविंद का वास होता है, यानी कि गोविंद जी को तो आप जानते ही हैं, कृष्णा जी या विष्णु जी, कोई भी लगा लीजिए, सभी एक ही हैं। ज़्यादातर लोगों को पता ही नहीं होता कि भगवान कौन है, देवता कौन है, और हम गलती से देवता को पूजते हैं तो हमारी विशेष जो डिज़ायर है वो पूरी नहीं हो पाती। तो ये सबसे पहले आपको करना है, सुबह उठते ही साथ कराग्रे वस्ते लक्ष्मी, करमूले सरस्वती, कर मध्य गोविंद, प्रभाते कर दर्शनम। याद रखिए, अगर आपने सुबह किसी भी प्रकार से आपने सुबह अगर अच्छी बना ली तो ये मेरा वादा है कि पूरा दिन अच्छा जाएगा। सुबह आपको किसी भी तरह से आपको अपनी मॉर्निंग अच्छी बनानी है, आपका ये मोटो होना चाहिए। उसके बाद देखिए जादू, सब कुछ बदल जाएगा। ये आप करके देखिए, बस किसी भी तरह से अपनी सुबह को ख़राब मत होने दीजिए। सुबह के जो तीन चार घंटे हैं, मतलब जब भी आप उठते हैं, अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में उठें तो अच्छा है, लेकिन किसी भी हालत में सूरज निकलने से पहले पहले आपको उठना है, अगर आप चाहते हैं ज़िंदगी में कुछ करना तो। अगर नहीं उठ सकते हैं तो आदत बनाइए और धीरे धीरे आदत बन भी जाती है। तो आप सुबह अपनी सुबह को बिल्कुल भी ऐसा ना होने दें। सुबह आपका मूड अगर अच्छा रहेगा तो पूरा दिन अच्छा जाएगा। और जो पानी की बोतल मैंने बताई उसमें आप अपनी डिज़ायर विश बोल सकते हैं, या आप जो चाहते हैं पानी के साथ शेयर कर सकते हैं। और पानी की बोतल साफ़ होनी चाहिए और उस पानी को आपको पीना है। ये 90 डेज़ का प्रोसेस है और ये इतना पावरफुल है, ये शायद अभी तक दुनिया में किसी को भी नहीं पता, एक या दो इंसानों को पता होगा, लेकिन मैं आज आपके सामने ये सीक्रेट शेयर कर रहा हूँ। आप इसे यूज़ करके देखिए, आप हक्के बक्के रह जाएंगे कि ये आपने पहले यूज़ क्यों नहीं किया, क्योंकि मुझे खुद इस पर इतना विश्वास नहीं था, लेकिन जब मैंने इसके रिज़ल्ट्स देखे तो मैं हैरान हो गया कि ये वाकई काम करता है। हम जो भी बोलते हैं उसका असर होता है, याद रखिए। और पानी पर तो कुछ ज़्यादा ही होता है। आजकल की जो जनरेशन है वो ज़्यादातर इन चीज़ों पे बिलीव नहीं करती। वो समझती है कि स्टडी करी, जॉब करी और बस हो गया। जो हमारी भारतीय सभ्यता है या जो हमारी संस्कृति है उससे दूर होते जा रहे हैं लोग, और इसी वजह से बीमारियां बढ़ रही हैं। देखिए, सबसे पहले तो पिज़्ज़ा खाना बंद कर दें, क्योंकि एक पिज़्ज़ा खाना भी बहुत ये बेकार चीज़ है, क्योंकि देखिए मैदा होता है और पिज़्ज़ा से आप बहुत सारे लोग होंगे जो खाते होंगे, लेकिन अगर आप एक अच्छा जीवन चाहते हैं तो पिज़्ज़ा, बर्गर ऐसी चीज़ें बंद करें। ये चीज़ें हमारे को अंदर ही अंदर से नुकसान करती हैं। हालांकि शुरू में आपको ये प्रॉब्लम आएगी, लेकिन बाद में आप बोलेंगे कि आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा बदलाव आया। और अगर आप नमक यूज़ करते हैं घर में, टाटा सॉल्ट, तो उसे भी चेंज करके सेंधा नमक यूज़ करें, क्योंकि टाटा सॉल्ट या कोई भी प्रकार का जो नमक है उसमें सिर्फ तीन तरह की प्रोटीन या विटामिन या जो मर्ज़ी आप लगा लीजिए। और जो आप सेंधा नमक खाते हैं उसमें पचानवे प्रतिशत की प्रोटीन या विटामिन आपको मिलती है। इसको मैं साइंटिफिकली प्रूव नहीं करूँगा क्योंकि इसके ऊपर बहुत बड़ी चर्चा होती है। मैं सिर्फ आपको वो बातें बता रहा हूँ जो वाकई में काम करती हैं या जिनको आप आंख बंद करके भी बिलीव करेंगे तो आने वाले टाइम में आप सातवें आसमान में होंगे या आप ज़िंदगी के उस चरम छोर पे होंगे जो शायद आप अभी सोच भी नहीं सकते। दूसरी बात, कल्पना करना सीखिए। जो आप चाहते हैं उसको इमेजिन करना सीखिए। आप में से बहुत लोगों ने देखी होगी मूवी अट्रैक्शन के बारे में, तो वो मूवी काफ़ी हद तक सही है, लेकिन उसके पीछे भी एक सीक्रेट है जो इसमें नहीं बताया गया, लेकिन आप निराश ना हो, मैं आपको बताऊंगा। सीक्रेट के पीछे भी एक सीक्रेट है। There is a secret behind the secret movie. आपको सिर्फ सोचना है कि मैं वहाँ पर हूँ, या जो भी आप चाहते हैं, डिज़ायर विश कि मुझे ये करना है या जीवन में मुझे ये बनना है, बस आप सोचिए। सोचने में पैसे नहीं लगते, बस दस मिनट सोचिए, बस हो गया काम। ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। दस मिनट सोचना है आपको डेली, और धीरे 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 आपकी आदत बन जाएगी, और आदत बन गई तो फिर तो बहुत ही चेंजेस आने वाले हैं। जब हम कुछ सोचते हैं तो हमारे शरीर में चक्र की तरह से ऊर्जा बनती है और ये ऊपर तक आती है। मूलाधार से सहस्त्रारा चक्र तक ये चक्र जो है ये चलते जाते हैं। हमारे शरीर में सात चक्र होते हैं जिसे कुंडलिनी शक्ति के नाम से जाना जाता है। वो जो चक्र होते हैं, तो सबसे पहले जो चक्र होते हैं उससे ऊपर की तरफ उठते हुए ये वाइब्रेशन जाती है, और जब ये सहस्त्रारा चक्र यानी कि जो हमारे शरीर में सबसे ऊपर का, जिसे हम थर्ड आई के नाम से जानते हैं, वहाँ पर हमारे जब विश पहुँच जाती है तो वो पूरी हो जाती है। कभी-कभी आपने सोचा होगा कोई विश और वो पूरी भी हो जाती है, वो इसीलिए होती है क्योंकि आपकी जो विश थी वो आपने अच्छे मन से पूरे विश्वास के साथ सोची है। आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, दुनियादारी की आपको परवाह नहीं करनी, समाज में क्या हो रहा है आपको इन चीज़ों में नहीं पड़ना। आप सिर्फ अपना काम करिए, क्योंकि ये दुनिया आपसे पहले भी थी और आपके जाने के बाद भी चलती रहेगी। और दूसरी बात, किसी भी चीज़ को दिल से मत लगाइए इतना, क्योंकि जिस चीज़ को ज़्यादा दिल पे लगाएंगे वो उतना ज़्यादा आपको हर्ट करेगी। अपनी खुशी का रिमोट किसी के हाथ में मत दीजिए कि वो जब चाहे जैसे चाहे चैनल बदल सके। और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए वीडियो कैसी लगी, ताकि मैं आपके लिए ऐसे ऐसे वीडियो भी ला सकूं। और ये रिक्वेस्टेड वीडियो थी, और ये जो वीडियो मैंने बनाई है ये एक साध्वी के लिए बनाई थी जो कि हमारे चैनल से जुड़ी हैं, जिनका नाम है तन्वी। और मैं उम्मीद करता हूँ कि तन्वी को हमारी वीडियो पसंद आई होगी और इन टिप्स को फॉलो कीजिए। इसके बाद मैं आपको आगे की टिप्स दूंगा जो कि आपको ज़िंदगी में आगे बढ़ने में बहुत मदद करेंगी। और हमेशा याद रखिए उस परम पिता, उस परमात्मा को, ताकि वो, क्योंकि देखिए अगर हम उस शक्ति के साथ जुड़े रहेंगे तो हमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। हमें हमेशा किसी ना किसी का सपोर्ट चाहिए होता है, और जब भगवान का सपोर्ट मिल जाए तो उससे बड़ी कोई शक्ति नहीं है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में बताइए वीडियो कैसी लगी, ताकि मैं आपके लिए बनाऊँ एक और वीडियो। ओम नमः शिवाय।